तपमान से रिलेटेड विभी आय प्रसन को डिस्कस करने वला हूं, चलिए सुरू करते हैं, आप से पुछा जा सकता है, मानोव सरीर का तपमान, Celsius में 37 डिगरी होता है, तो Kelvin में कितना होगा, या Fahrenheit में कितना होगा, इस तरीके से आप से पुछा जा सकता है, या Celsius में 20 डिगरी तो सबसे पहले मैं Celsius का लिख रहा हूँ, Celsius को C से denote करते हैं, तो C minus, अब यहाँ पर समझेगा, पानी का हिमांक बिंदू और boiling point आपको समझना है, जैसे पानी का freezing point, यानि कि हिमांक बिंदू होता है 0 degree, और boiling point यानि कि भाप बिंदू या कोथनांक बिंदू होता है 100 degree Celsius, समझने का परियास किजेगा, तो आपको लेना है 100 minus 0, यानि कि freezing point हिमांक बिंदू, और बटे में ये दोनों का अंतर को लेना है, तो अंतर तो 100 ही होगा, तो यहाँ पर 100 रख देना है, इसके बाद, फारेन हाइट के बारे में समझना है, तो यहाँ पर आपको F लिखना है F minus, अब पानी का फारेन हाइट में freezing point कितना होता है, 32 degree Fahrenheit होता है, तो यहाँ पर आपको 32 रख देना है, बटे में समझना है, तो फारेन हाइट में freezing point यानि कि हिमांक बिंदू कितना होता है, तो 32 degree Fahrenheit होता है, और boiling point यानि कि भाप बिंदू कर सकते हैं, या को अथनांग कर सकते हैं, त तो ये दोनों का अंतर कितना है, तो 180 है, तो ये दोनों में अंतर 180 है, तो बटे में 180 आपको रखना है, एक बार relation को अच्छा से सीख लेंगे, तो फिर कभी कोई दिकत ने होगा, और याद नहीं करना है, आपको समझना है, इसके बाद आपको लिखना है बराबर में Kelvin का, तो Kelvin को कैसे denote करते हैं, अब यहा पर समझेगा, तो पानी का Kelvin में हímank bisndu कितना होता है, यानि कि freezing point कितना होता है, तोちは 263 Kelvin होता है, और boiling point, तो यहाँ पर माइनस में तो freezing point लिखते हैं, हímank bisndu लिखते हैं, तो हímank bisndu इतना है, 200, 73 Kelvin, तो यहाँ पर आपको 200, 73 Kelvin लिखना है, तो और बटे में तो freezing point 200 Coming तो boiling point कितना होता है 300 Mul 100 का बटे में आपको 100 लेना है तो इसी को आपको याद करना है और एक और होता है rumor में अगर आप rumor में याद करना चाहेंगे तो इधर में आप लिख लिजिए लेकिन ज्याधा तर आपको इसी तीनों का relation में आपको पुछा जाएगा तो Romar में क्या होगा तो Romar के लिए आपको R लिखना है Romar में पानी का हिमांक बिंदू यानि कि freezing point zero degree होता है zero degree Romar to यह क्या है freezing point यानि कि हिमांक बिंदू तो minus में हिमांक बिंदू को ही लेते हैं और बटे में क्या लेते हैं, तो romer में freezing point कितना है, zero degree romer और boiling point कितना है, तो 80 degree romer, अब यहाँ पर समझेगा, तो zero degree romer और 80 degree romer में कितने का अंतर है 80 का न, तो यहाँ पर आप 80 लेंगे बटे में, बिल्कुल समझ में आ गया होगा, तो एक बार आप इस तरीके से लिख लिख क समझेगा फिर कभी कोई दिकत नहीं होगा मैं देख लता हूँ कि last में आपको दिखाई दे रहा या नहीं दे रहा है तो बिल्कुल clear दिखाई दे रहा है कोई दिकत नहीं है तो अब समझने का पर्यास किजिएगा और एक चीज़ आपको समझना है Kelvin को छोड़के जैसे आप लिखेंगे 273 Kelvin अगर आप Celsius में लिखेंगे तो जैसे आप लिखेंगे 50 degree Celsius तो Kelvin में यहाँ पर degree नहीं होता है बाकी सभी में degree होता है जैसे Celsius में भी degree होगा और Fahrenheit में भी degree होगा और Romar में भी degree होगा लेकिन Kelvin में degree नहीं लिखते हैं ये हमेशा के लिए याद रखेगा अब प्रसना किस तरीके से दिया हुआ रहेगा ये आपको समझना है आपसे पुछा जा सकता है मानव सरीकत अपमान Celsius में 37 degree है तो Fahrenheit में कितना होगा या Kelvin में कितना होगा इस तरीके से आपसे पुछा जा सकता है लेकिन अगर आप याद किये हैं तो कोई बात नहीं है लेकिन यहीं चीज तो नहीं पुछा जाएगा आपसे पुछा जाएगा Celsius में 20 degree है तो Fahrenheit में कितना होगा या Kelvin में कितना होगा या Romer में कितना होगा इस तरीके से आपसे पुछा जा सकता है तो मैं एक एक जामपल बता रहा हूँ जिसे आप से पुछा गिया है मानो सरिकत अपमान Celsius में 37 degree है तो Fahrenheit में कितना होगा तो आपको क्या करना है Celsius और Fahrenheit का relation को लेके चलना है तो मैं एक बार लिख लेता हूँ तो यहाँ पर C-0 है तो आप direct C लिखेंगे कोई दिकत ने है तो यहाँ पर मैं C बटे 100 ले लिया इसके बाद बराबर में सभी बराबर है आपस में तो आपको बराबर में लेना है और इधर में F-32 और बटे में 180 समझन सबसे पहले इसको गुणा करेंगे तो कितना हो जगा इसको गुणा कर लेते हैं तो पाँच यहाँ धिरी 37 डिगरी और बटे में कितना है 5 है और यहाँ पर देख लिजिए 1 माइनस 32 और बटे में 9 तो सबसे पहले इसको गुणा करेंगे तो कितना हो जगा इसको गुणा कर लेते हैं तो 5 एप माइनस में 5 दुना 10, 5 तिया 15 और 11 इतना हो गिया और इसको गुना करेंगे तो 9 सते 63 के 3, 9 तिया 27 और 6 कितना हो जाएगा 33 तो यहाँ पर हो गया 333 अब क्या करेंगे तो 5 एप इधर रहेगा और इसको उधर में ले जाएगे तो add हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 333 प्लस 160 तो जोड़ लेते हैं यहाँ पर फिर से लिख लेते हैं तो कितना हो जाएगा 0 और 3, 3 रहेगा इसके बाद 6, 3, 9 यहाँ पर 9 इसके बाद 1 और 3, 4 इतना हो गया अब 5 से यहीं पर काट लेते हैं तो 5 से कटेंगे तो कितना बार में जाएगा तो 5,9,45 समझने का परियास किजेगा 5,9,45 यहाँ पर 4 बच गया है न तो 43 हो गया समझने का परियास किजेगा तो 5,5,8,40 अब 3 बच गया यहाँ पर 3 बच गया न बच गया अब नहीं जाएगा तो point देना होगा तो यहाँ पर 0 बठा देंगे तो 536 यानि कि इतना तो Fahrenheit में कितना होगा Fahrenheit में होगा 98.6 degree Fahrenheit बिल्कुल समझ में आ गिया होगा तो मानोशरी का तपमान Celsius में 37 degree होता है तो Fahrenheit में कितना होता है 98.6 degree Fahrenheit यह आपको याद भी कर लेना है अगर याद किये हुए रहेंगे तो अगर इस तरीके से objective प्रशना आया मतलब कि टीक मारने वाला आया है तो आप असानी से देखते के साथ answer दे सकते हैं और अगर आपको solve करने वाला प्रशना है Celsius में 37 degree है तो Kelvin में कितना होगा तो अब क्या करेंगे Celsius और Kelvin का relation को लेकर चलेंगे बराबर में है ना सभी आपस में बराबर है तो आपको क्या करना है सबसे पहले यहाँ पर C बटे 100 ले लेना है बराबर में K माइनस 273 बटे में 100 अब यहाँ पर देखे यह तो और भी असान है क्योंकि यहाँ से 100 और यहाँ से 100 कट गया अब आपको समझना है कि यहाँ पर जैसे आपको Kelvin में बताना है तो इसका value तो दिया हुआ है जैसे Celsius में मनोसरी का तपमान दिया हुआ है 37 डिगरी उसी को Kelvin में बदलना है Kelvin में कितना होगा तो यहाँ पर आपको 37 डिगरी Celsius रख देना है तो यहाँ पर आपको 37 डिगरी रख देना है तो रख दिये इसके बाद अब यहाँ पर देखे के है और इधर में माइनस 273 है यही तो नीचे बादा कट गिया तो 33 गुना करने का इसमें टेंसन नहीं है यह तो और भी असान था अब क्या करेंगे तो इसको इधर में लेंगे तो यहाँ पर 37 और पलस में हाँ यहाँ पर मैं mistake कर रहा हूँ आपको डिगरी में नहीं लिखना है Kelvin जो होता है Kelvin में जो भी मान आएगा उसको डिगरी में नहीं लिखना है यानि कि आप जैसे इहाँ पर 273 है तो 273 डिगरी Kelvin नहीं पढ़ेंगे यानि कि डिगरी लिखना ही नहीं है तो clear है अब क्या करेंगे इसको इधर में लेंगे तो पलस में हो जागा तो 273 और इधर में K यानि कि Kelvin तो 1710 के 0 इसके बाद फिर से 1710 और 111 के 1 हाथ में 1, 2 और 113 यानि कि 310 Kelvin में कितना होता है मानो सरीर का तपमान Kelvin में कितना होता है तो 310 Kelvin होता है हमेशा के लिए याद कर लिजे अब मैं यहाँ पर फिर से रिपिट कर दता हूँ मानो सरीर का तपमान Celsius में 37 degree Celsius होता है और Fahrenheit में 98.6 degree Fahrenheit होता है और Kelvin में 310 Kelvin होता है इसमें degree नहीं लिखना है तो ये तीन चीज़ आपको याद करना है हमेशा के लिए याद कर लिजे ताकि फिर कभी कोई दिकत नहीं होगा और इस तरीके से अगर objective प्रशना आया तो आप असान तरीके से लिख लेंगे कोई दिकत नहीं है अब एक चीज बिबियाई प्रशना में बताने वाला हूँ बिबियाई प्रशना एक प्रस्णा बिभी आई है और वो प्रस्णा है Celsius और Fahrenheit में Celsius और Fahrenheit में कौनशा मान या कौनशा रीडिंग बराबर होता यानि कि सम्मान होता है ये आपको हमेशा के लिए याद रख लेना है या समझना है, समझने का प्रयाज किजीएगा इसमें क्या है Celsius और Fahrenheit में कौन सा मांग कौन सा reading बराबर होता है तो अब यहाँ पर क्या करना है तो Celsius और Fahrenheit की बात हो रहा है तो दोनों को आपको ले लेना है तो C बटे 100 हो जाएगा इसके बाद बराबर में F-32 और बटे में 180 अब यहाँ पर समझेगा तो सबसे पहले 0 कटना है 9, 2, 18 और 2 से इसको 2, 10 यह कट चुका है तो यहाँ पर आपको क्या करना है अब यहाँ पर समझेगा तो प्रशना क्या है मैं प्रशना को लिखा नहीं हूँ लेकि मैं बोल रहा हूँ समझने का परियास किजिएगा Celsius और Fahrenheit में कौन सा मान या कौन सा reading बराबर होता है तो आपको क्या करना है C और F के जगा में बराबर value रख दना है मान के चलते हैं इस दोनों में X कमान बराबर है X reading बराबर है तो यहाँ पर भी X रखेंगे यहाँ पर भी X रखेंगे तो X रख दिए और बटे में तो यहाँ पर 5 है और इधर में क्या है तो F के जगा में X रखेंगे और इहाँ पर 32 और बटे में 9 अब समझने का प्रियास किजिएगा तो सबसे पहले इसको गुना कर लेते हैं तो यहाँ पर 9 X होगा और इसको गुना करेंगे तो 5 X और इसक इतना है माइनस 160 है तो अब 4 से कट लेते हैं यही पर तो क्या हो जगा 4, 4, 16 और 1, 0 कट गिया है न तो X बराबर आ गिया है माइनस 40 डिगरी अब यहाँ पर हमेशा के लिए याद रखेगा यानि कि माइनस 40 डिगरी का जो रीडिंग है मान है फारेन हाइट और सेल्सियस दोन कौन समान या कौन सा रीडिंग बराबर होता है समान होता है तो माइनस 40 डिगरी हमेशा के लिए याद रखेगा तो यहाँ पर डिगरी लिखेंगे कोई दिकत है लेकिन जब भी आप पूरा लिखेंगे जैसे 40 डिगरी फारेन हाइट या माइनस 40 डिगरी फारेन हाइट य आप यह नहीं कह सकते हैं कि 100 degree Kelvin, 100 degree Kelvin नहीं कह सकते हैं, अगर 100 है तो 100 Kelvin आप कह सकते हैं, तो इसमें आपने क्या सिखा, अगर मानों सरीर कतब मान, Celsius में 37 degree है, Celsius में 37 degree है तो Fahrenheit में कितना होगा आप निकाल सकते हैं या Kelvin में कितना होगा आप निकाल सकते हैं या आप से पुछा गिया है कि Fahrenheit में 36 degree है तो Sorry Celsius में 36 degree है तो Fahrenheit में कितना होगा या Kelvin में कितना होगा या Romer में कितना होगा तो आप असान तरीके से निकाल सकते हैं या केलिविन में दिया हुआ है उसका आपको निकलना है फारेन हाइट में, सेल्सियस में या रोमर में तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करना है तो आपको भी एक्जामपल ले सकते हैं जैसे आप मान के चल सकते हैं कि Celsius में कोई मान दिया हुआ है जैसे Celsius में 50 डिग्री दिया हुआ है तो Celsius में 50 डिग्री है तो Fahrenheit में कितना होगा, Kelvin में कितना होगा, Romar में कितना होगा तो इस तरीके से आप practice जरूर करिएगा और सबसे बड़ी बात है कि यह जो relation है ना इस relation को आप एक बार आचा से लिखने के ले सीखिए इसमें क्या था मैं एक बार repeat करता हूँ अगर कि नहीं को doubt हुआ होगा तो मैं एक बार repeat करता हूँ तो यहाँ पर यह Celsius है, Celsius minus पानी का हिमांक बिंदू यानि कि freezing point कितना होता है, 0 degree तो यहाँ पर 0 लेना है और समझेगा पानी का freezing point 0 degree और boiling point 100 degree तो यह दोनों में अंतर 100 तो बटे में 100 यानि कि यही दोनों का अंतर को लेते हैं अगर आप Fahrenheit की बात करें मैं थोड़ा दूर दू इसलिके हैं Fahrenheit में पानी का हिमांक बिंदू यानि कि freezing point कितना है 32 degree है तो यहाँ पर 32 रखेंगे और बटे में क्या रखेंगे तो Fahrenheit में पानी का freezing point कितना है यानि कि हिमांक बिंदू 32 degree और boiling point 212 degree तो बटे में क्याल लेंगे यह दोनों का अंतर तो कितना होगा 180 होगा समझने का प्रियास किजिएगा इसके बाद Chapel Wall के बारे में समझ लीजिए तो Kelvin में क्या होता है ? याने की हिमाग्ट बिंदू कितना होता है ? हिमांग्ट से 163 होता है opened वाइलिंग पॉइंट कितना होता है ? ऋ यह दोनोंमें कितने का लेते हैं ? इसी तरीके से रोमर into and पर R लिखेंगे Romer, तो R-, अब यहाँ पर समझेगा Romer में पानी का हिमांक बिंदू होता है, 0 degree Romer, तो यहाँ पर हिमांक बिंदू को लिखते हैं, तो 0 लिखेंगे, इसके बाद बटे में हिमांक बिंदू 0 है, और boiling point कितना है, 80 degree Romer, तो 0 और 80 में अंतर कितना है, 80 का है, तो यहाँ पर बटे में 80, इसी relation को याद रखिएगा, तो आप, आप से मतलब की इसमें से कोई एक दिया हुआ रहेगा, और दूसरे में आपको convert करने के लिए कहा जाएगा, निकालने के लिए कहा जाएगा, तो